Good morning all of you. I am Dr. Shashi Bala Tiwari, Assistant Professor, Department of History, DAV PG College Siwan. हम लोग Mauryan Administration की चर्चा कर रहे हैं। इसमें इसके पहले वाले लेक्चर में सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की चर्चा किए हैं और आज हम लोग Provincial Administration और टाउन या Municipal Administration की चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं Provincial Administration. हम लोग देखते हैं कि मौर्य साम्राज्य बहुत विशाल था और इसलिए प्रशासनिक सुविधा के लिए संपूर्ण मौर्य साम्राज्य को विभिन्न इकाइयों में विभक्त किया गया था और इसमें सबसे बड़ी इकाई प्रांत थी। चंद्रगुप्त मौर्य के समय में प्रांतों की संख्या कितनी थी इसकी निश्चित जानकारी नहीं मिलती है, लेकिन अशोक के समय में कुछ प्रांतों का उल्लेख हमें मिलता है जिसमें उत्तरापथ, दक्षिणापथ, अवंती राष्ट्र, कलिंग, प्राची इत्यादि का नाम हम लोग को प्राप्त होता है। प्रोफेसर हेमचंद्र राय चौधरी के अनुसार इसमें प्रथम दो उत्तरापथ और अवंती राष्ट्र या मध्य प्रदेश, मध्य देश जिसको कहते हैं, और अंतिम प्रांत पूर्वी प्रदेश चंद्रगुप्त मौर्य के समय में भी थे। सौराष्ट्र भी चंद्रगुप्त मौर्य के समय में एक प्रांत था, अर्ध स्वतंत्र प्रांत था और यहाँ का शासक पुष्यगुप्त था। वह चंद्रगुप्त के नियंत्रण में ही था। प्राची और समस्त उत्तरी भारत का शासन पाटलिपुत्र से स्वयं राजा करता था। दूरस्थ प्रदेशों या सीमावर्ती प्रदेशों पर राजकुमारों का कंट्रोल रहता था और प्रांतीय शासक राष्ट्रपाल कहलाते थे। प्रांतीय प्रशासनिक व्यवस्था भी केंद्रीय व्यवस्था के आधार पर ही संगठित थी। केंद्रीय सरकार प्रांतीय सरकारों, सरकारों पर कड़ी निगरानी रखती थी। यद्यपि विशाल मौर्य साम्राज्य को प्रशासनिक सुविधा के दृष्टिकोण से विभिन्न प्रांतों में विभक्त किया गया था, लेकिन तत्कालीन स्रोतों से ऐसी जानकारी मिलती है कि मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत प्रशासनिक स्वायत्तता प्राप्त कुछ इकाइयां भी थी। एरियन ऐसी कुछ जातियों और नगरों का उल्लेख करता है। कौटिल्य भी अर्थशास्त्र में आर्थिक, सैनिक या राजनीतिक संघों का उल्लेख करता है जिन्हें कुछ प्रशासनिक स्वायत्तता प्राप्त थी। इस संदर्भ में कंबोज और सौराष्ट्र का विशेष रूप से उल्लेख किया जा सकता है। अशोक के तेरहवें शिलालेख में भी कंबोजों का उल्लेख है। इसके अतिरिक्त पश्चिमी सीमांत या अपरांत के अन्य लोगों का भी उल्लेख किया गया है। इसके अंतर्गत सौराष्ट्र था। बौद्ध ग्रंथ पेतुबथु में अशोक के समकालीन सौराष्ट्र का राजा का नाम पिंगल बताया गया है। चंद्रगुप्त के समय में पुष्यगुप्त और अशोक के समय में यवन राजा तुषास्प सौराष्ट्र के शासक थे।
पुष्यगुप्त को राष्ट्रीय कहा गया है, जिसका अर्थ सामान्यतः प्रांतीय शासन से लगाया गया है, लेकिन राय चौधरी के अनुसार राष्ट्रीय की स्थिति प्रांतीय गवर्नर, राष्ट्रपाल या कुमार से डिफरेंट थी, अतः राष्ट्रीय को अधिक स्वायत्तता प्राप्त थी। कौटिल्य के अर्थशास्त्र से स्थानीय शासन का भी की भी जानकारी मिलती है। प्रांतों को छोटी प्रशासनिक इकाइयों में भी विभक्त किया गया था। प्रांतों को जिला या स्थानीय में विभक्त किया गया था। जिला का प्रधान स्थानिक होता था, वह समाहर्ता के नियंत्रण में कार्य करता था। एक स्थानीय में करीब 800 ग्राम होते थे। स्थानीय से छोटी प्रशासनिक इकाई द्रोणमुख थी। इसमें 400 गांवों को सम्मिलित किया गया था। 200 ग्रामों का समूह खरबटिक कहलाता था तथा 100 गांवों को मिलाकर संग्रहण बनता था। शासन की सबसे छोटी इकाई गाँव थी। इसका प्रशासन ग्रामिक के जिम्मे था। यह निश्चित करना कठिन है कि ग्रामिक की नियुक्ति राज्य द्वारा होती थी या ग्रामीण स्वयं उसे चुनते थे, लेकिन इतना निश्चित है कि वह गाँव के बुजुर्गों की सहायता से प्रशासन चलाता था। उसका मुख्य कार्य टैक्स वसूली एवं स्थानीय समस्याओं का निपटाना था। वह अपराधों की रोकथाम भी करता था और ग्रामिकों के कार्यों पर गोप नियंत्रण रखते थे। एक गोप के जी में करीब 10 ग्राम थे। गोप और अन्य प्रशासन के अधिकारियों के कार्यों की देखभाल में प्रदेष्टा भी समाहर्ता की मदद करते थे। यूनानी लेखक ग्राम प्रशासन की प्रशंसा करते हैं। अब हम लोग टाउन या Municipal एडमिनिस्ट्रेशन को देखते हैं। मौर्य साम्राज्य की स्थापना तक भारत में अनेक नगरों की स्थापना हो चुकी थी। हड़प्पा के नगरों के पतन के बाद अनेक आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक कारणों से छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में पुनः नगरों का उदय हुआ। इसे नगरीकरण का द्वितीय चरण, सेकंड अर्बनाइजेशन भी हम लोग कहते हैं, इसको माना जा सकता है सेकंड अर्बनाइजेशन। नगरों के उदय और विकास ने अनेक नई समस्याओं को भी जन्म दिया। अतः इसके समाधान के लिए चंद्रगुप्त मौर्य ने नगर प्रशासन या Municipal एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ भी ध्यान दिया और इस चंद्रगुप्त मौर्य के नगर प्रशासन या Municipal एडमिनिस्ट्रेशन की चर्चा हमें इंडिका और अर्थशास्त्र दोनों से इसकी जानकारी मिलती है। मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र के नगर प्रशासन का विवरण दिया है। उसके अनुसार तीस सदस्यों का एक बोर्ड होता था और ये नगर प्रशासन का देखभाल करता था। यह बोर्ड छह समितियों में विभक्त था और प्रत्येक समिति में पाँच सदस्य होते थे। पहली समिति शिल्पियों एवं कारीगरों के कार्यों की देखभाल करती थी और उसके लिए उचित मजदूरी की व्यवस्था करती थी। दूसरी समिति को विदेशियों की देखरेख का काम सौंपा गया था। यह उनके उचित आवास, चिकित्सा, सुरक्षा की व्यवस्था करती थी। यहाँ तक कि विदेशियों की मृत्यु के बाद उनकी अंत्येष्टि क्रियाओं तथा उनकी संपत्ति उचित उत्तराधिकारियों को सुपुर्द करने का काम भी यही समिति करती थी।
तीसरी समिति नगर में होने वाले जन्म एवं मृत्यु दर का ब्यौरा रखती थी। चौथी समिति व्यापार वाणिज्य एवं माप तौल की प्रणाली पर निगरानी रखती थी। पांचवी समिति कार्य का कार्य कारीगरों द्वारा तैयार किए गए सामान की देखभाल एवं उन, उनकी बिक्री का उचित प्रबंध करना था। सातवीं और अंतिम समिति बिक्री कर वसूलती थी। वह बेचे गए सामान के मूल्य का दसवां भाग होता था। इन कार्यों के अतिरिक्त संयुक्त रूप से Municipal बोर्ड सार्वजनिक भवनों, बाजारों, बंदरगाहों आदि की देखभाल करता था। बोर्ड के सदस्यों को बोर्ड के सदस्यों को एस्टिनोमई या नगर कमिश्नर कहा जाता था। यद्यपि मेगास्थनीज सिर्फ़ पाटलिपुत्र के प्रशासन का ही वर्णन करता है, लेकिन साम्राज्य के अन्य नगरों में भी इसी प्रकार की व्यवस्था का प्रचलन रहा होगा, ऐसा हम लोग अनुमान लगाते हैं। कौटिल्य के अर्थशास्त्र से भी हमें नगर प्रशासन का उल्लेख या इसकी जानकारी मिलती है। यद्यपि यह बोर्ड और नगर समितियों का ज़िक्र नहीं करता है, लेकिन अनेक ऐसे पदाधिकारियों का उल्लेख करता है जो मेगास्थनीज द्वारा वर्णित कार्य करते थे। कौटिल्य के पण्याध्यक्ष, संस्थाध्यक्ष और पौत्वाध्यक्ष वही कार्य करते थे जो मेगास्थनीज के पहली, चौथी और पांचवी समिति के सदस्य करते थे। तीसरी एवं छठी समिति के अनुकूल कार्यों का भी विवरण अर्थशास्त्र में मिलता है। दूसरी समिति यूनानियों की संस्था प्रॉक्सेनर से मिलती जुलती है। दोनों विवरणों में समानताओं के बावजूद कुछ डिफरेंसेज भी देखने को मिलता है। जैसे अर्थशास्त्र में बिक्री कर की मात्रा निश्चित नहीं की गई है, लेकिन मेगास्थनीज के अनुसार यह विक्रय मूल्य का दशांश होता था, वन बाई टेन होता था। कौटिल्य नगर प्रशासन से संबद्ध अन्य पहलुओं की भी चर्चा करता है। नागरक, नागराध्यक्ष नगर प्रशासन का प्रधान था। वह आग से नगर की सुरक्षा का व्यापक प्रबंध करता था। दुर्भिक्ष के समय राजकीय गोदाम से अन्न वितरण करवाता था। महामारी को रोकने और नगर नगर की स्वच्छता बनाए रखने का कार्य करता था। रात्रि में नगर में आवागमन को नियंत्रित करता था। नगराध्यक्ष के कार्यों पर समाहर्ता नियंत्रण रखते थे। नगर चार वार्डों में विभक्त था। प्रत्येक वार्ड का वार्ड एक स्थानिक के जिम्मे था। वह नागरिक और गोप के बीच एक कड़ी का काम करता था। गोप जनगणना पदाधिकारी था जो 10 से 40 घरों के सदस्यों की संख्या, उनकी जाति, गोत्र, व्यवसाय, पशुओं और आय व्यय का हिसाब रखता था। प्रत्येक बाहरी व्यक्ति के नगर में आने पर गोप को सूचना देनी पड़ती थी। गुप्तचरों द्वारा नागरिक नगर में होने वाली प्रत्येक गतिविधियों की सूचना अपने उच्च अधिकारियों के द्वारा राजा तक पहुंचाया करता था। ऐसा नगर और राज्य की सुरक्षा के दृष्टिकोण से किया जाता था। नगर प्रशासन की यह व्यवस्था संभवतः बाद में भी चलती रही।
अशोक के अभिलेखों में नगर व्यवहारिक का उल्लेख मिलता है, जो नगराध्यक्ष के समान ही कार्य करता था। इस प्रकार चंद्रगुप्त मौर्य ने एक विशाल साम्राज्य की स्थापना के साथ ही प्रशासनिक व्यवस्था की भी उचित व्यवस्था की। उसमें सत्ता का अत्यधिक केंद्रीकरण राजा के हाथों में हुआ। इससे राजा के अधिकारों में अत्यधिक वृद्धि हुई, लेकिन इस व्यवस्था के बावजूद चंद्रगुप्त निरंकुश शासक नहीं था वह प्रजा की भलाई में दिलचस्पी लेता था। और इस व्यवस्था की सबसे बड़ी कमजोरी यह थी कि सारी व्यवस्था राजा की योग्यता पर आधारित थी। लेकिन जब कमजोर शासक गद्दी पर बैठे तब उनके समय में प्रशासन पर राजा का नियंत्रण कमजोर पड़ा और इसके कारण विघटनकारी तत्वों को प्रश्रय मिला और एक तरह से हम इसको मौर्य साम्राज्य के पतन के लिए भी इसमें सहायक इसको मान सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग Mauryan Administration की चर्चा कर लिए। इसकी केंद्रीय प्रशासन को, प्रांतीय प्रशासन को, नगर प्रशासन को हम लोग अलग-अलग से देखें। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में भी इसका जो हम लोग नगर प्रशासन देखें उसमें से आता है कि किस तरह से एक बोर्ड जो मेगास्थनीज के यात्रा वृत्तांत के अनुसार किस तरह से जो बोर्ड था वो इसको, इसका देखभाल करता था, इस पर आता है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी, इसको तुम लोग ध्यान रखना। और इस एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम में हम लोग अशोक के समय में कुछ परिवर्तन देखते हैं। हम लोग इसमें पढ़े हैं कि इसको संशोधित और परिवर्तित भी किया गया। तो जब हम अशोक के समय आएँगे तो इसमें कुछ डिफरेंसेस देखते हैं, कुछ परिवर्तन देखते हैं। तो हम लोग अगले लेक्चर में अशोक के एडमिनिस्ट्रेशन को देखेंगे और ये तुलनात्मक तरीके से इसमें चर्चा करेंगे, इसको डिस्कस करेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा स्थापित जो प्रशासनिक व्यवस्था थी, जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था, उसमें अशोक ने क्या-क्या परिवर्तन किया। तो ओके, आज इतना ही, thanks.